हेलो स्टूडेंट, आपका स्वागत है Nageen best digital learning channel में। आज हम लेकर आए हैं क्लास ट्वेल्थ की हिंदी बुक आरोह भाग दो का चैप्टर फोर, शिरीष के फूल। शिरीष के फूल चैप्टर के आज हम एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर करेंगे। हमने पहले इसके पाठ्यपुस्तक पर आधारित प्रश्नों के उत्तर को हल किया और चैप्टर का Explanation किया। अब हम इसके एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर करेंगे। शिरीष के फूल निबंध के लेखक हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने शिरीष के फूल शीर्षक निबंध कल्पना से उद्घृत किया है। इसमें लेखक ने आंधी, लू और गर्मी की प्रचंडता में भी बच्चे की तरह अविचल होकर कोमल फूलों का सौंदर्य बिखेर रखा है। शिरीष के माध्यम से मनुष्यों के जीवन और कलह के बीच धैर्यपूर्वक लोगों के लिए चिंता, कर्तव्यशील बने रहने को महान मानव के मूल्य के रूप में स्थापित किया है। उसे इतिहास विभूति गांधी जी की याद हो आती है। भाई लेखक को इतिहास विभूति गांधी जी की याद आ जाती है और वह गांधीवादी मूल्यों के अभाव की पीड़ा से भी कमसमा उठाता है। भाई वो गांधीवादी मूल्यों के आधार पर भी कसम उठा लेता है। निबंध की शुरुआत में लेखक शिरीष के फूल की कोमल सुंदरता के जाल बुनता है, फिर उसे भेद कर उसके इतिहास में, फिर उसके जरिए मध्यकाल के सांस्कृतिक इतिहास में घुसता है, फिर जीवन व सामंती शाही जीवन को सावधानी से उकेरते हुए उसका खोखलापन भी उजागर करता है। भाई वो उसके इतिहास को, मध्यकाल को और सामंती शाही जीवन को सावधानी से उकेर कर और उसका खोखलापन भी उजागर करता है। वह अशोक के फूल के भूल जाने की तरह ही शिरीष को नज़रअंदाज किए जाने की साहित्यिक घटना से आहत है। इसी में उसे सच्चे कवि का तत्व दर्शन भी होता है। उसका मानना है कि योगी की बिना किसी से जुड़ी शून्यता और प्रेमी की सरस पूर्णता एक साथ उपलब्ध होना सच्चे कवि होने की एकमात्र शर्त है। और वो यह भी मानता है कि कवि ही समस्त प्राकृतिक और मानवीय वैभव में रमकर भी चूकता नहीं और निरंतर आगे बढ़ते जाने की प्रेरणा देता है।
लेखक ने इस चैप्टर में, इस निबंध में शिरीष के फूल के पेड़ों के साथ साथ कई और पेड़ों के छायादार पेड़ों का यहाँ वर्णन किया है। अमलताश का, शिरीष का और कई ऐसे पेड़ हैं जो मंगलजनक वृक्षों में शिरीष को भी लगाया करते हैं। वात्सायन कहते हैं कि बगीचे के घने छायादार वृक्षों में और बबूल के पेड़ों में भी झूला लगाना चाहिए, लेकिन लेखक तो शिरीष को ही उपयुक्त मानते हैं। शिरीष की डालें कमजोर होती हैं और शिरीष का फूल संस्कृत साहित्य में कोमल माना जाता है। लेखक ने यहाँ पर कई प्रसिद्ध कवियों के नाम भी लिए हैं, उनका उल्लेख भी यहाँ पर किया है। कालिदास, कबीर और ब्रह्मा, वाल्मीकि, व्यास आदि कई कवियों का वर्णन यहाँ पर किया है। और शिरीष पक्की तरह लेखक के मन में भावों की तरंगे उठा देता है। वही उन्होंने गांधी जी भी के विषय में भी इस चैप्टर में बताया है। जब वे वायुमंडल से रस खींचकर कोमल और कठोर बनते हैं शिरीष के फूल, और लेखक जब शिरीष की ओर देखता है और हुक उठती है कि हाय वह अवधूत आज कहाँ है। तो इस प्रकार लेखक ने चैप्टर के बारे में हमें शॉर्ट में बताया। अब हम इसके एक्स्ट्रा क्वेश्चन से करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, लेखक शिरीष फूल की तुलना किससे करते हैं? भाई लेखक जो है शिरीष के फूल की तुलना किससे करते हैं? लेखक शिरीष तुलना बसंत ऋतु में खिलने वाले पलाश के फूल से करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिक्त स्थान को पूरा करो। कबीर दास को इस स्थान पसंद नहीं था। आंसर, कबीर दास को इस तरह से पंद्रह बीस दिनों के लिए शिरीष के फूलों को की लहक का उठना पसंद नहीं था। भाई कालिदास जी कहते हैं, कबीरदास जी कहते हैं कि शिरीष के फूलों का इस तरह पंद्रह पंद्रह दिन के लिए उठना सही नहीं है। अमलताश के फूल पंद्रह दिन के लिए खिलते हैं, वो ये सोचते हैं कि शिरीष के भी फूल अगर पंद्रह दिन दिन के लिए, बीस दिन के लिए फूलेंगे तो यह फूल का खिलना उन्हें पसंद नहीं है। भाई शिरीष के फूल लंबे समय तक रहते हैं और वो दस पंद्रह दिन के लिए नहीं खिल सकते। नेक्स्ट प्रश्न, लेखक अति परिचित और अति प्रमाणिक सत्य किसे मानते हैं? भाई लेखक जन्म और मृत्यु को संसार का अति परिचित और अति प्रामाणिक सत्य मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक शिरीष को अद्भुत अवधूत क्यों कहते हैं?
शिरीष फूल के लिए हर स्थिति एक समान है, अतः हर स्थिति में एक समान बने रहना ही इसकी प्रवृत्ति है। वे शिरीष के फूल की प्रवृत्ति हर स्थिति में एक समान बने रहने की है। लेख इसलिए लेखक शिरीष को अद्भुत अवधूत कहते हैं। भाई अद्भुत अवधूत का मतलब बच्चे के मन की तरह कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक जहाँ बैठकर लिख रहा था वहाँ का वातावरण कैसा था? भाई लेखक जहाँ पर बैठकर लिख रहा था वहाँ का वातावरण कैसा था? लेखक के अनुसार शिरीष के फूल, भाई वहाँ पर कैसा, शिरीष के फूलों के पेड़ों के समूह के बीच में बैठकर लिख रहा था। जेठ की गर्मी से धरती जल रही थी। शिरीष ऊपर से नीचे तक फूलों से लदा है। गर्मी में कम ही फूल खिलते हैं। अमलताश केवल पंद्रह बीस दिन के लिए फूलता है। भाई ये वे बसंत में खिलते हैं, भादों माह तक फूलते रहते हैं। भीषण गर्मी और लू में यही शिरीष बच्चे के मन की तरह जीवन का मंत्र पढ़ाता रहता है। शिरीष के वृक्ष बड़े छायादार होते हैं। भाई लेखक जो है वहाँ जहाँ बैठकर लिख रहा था वहाँ चारों ओर शिरीष के फूल उपस्थित थे, जिससे वातावरण बहुत ही सुंदर और आकर्षक लग रहा था। साथ ही जेठ माह की धूप धरती को और अधिक तपा रही थी, चारों ओर लू चल रही थी और बसंत में खिले और भादों माह तक शिरीष के फूल खिलते रहते हैं और यह बच्चों अवधूत बच्चे के मन की तरह जीवन का मंत्र पढ़ाते हैं। और शिरीष के वृक्ष बड़े ही शांत छायादार होते हैं और मंगलजनक वृक्षों में शिरीष को भी लगाया जाता है। इसलिए लेखक शिरीष के पेड़ के नीचे बैठकर लिख रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक के अनुसार जीवन की अजेयता का मंत्र प्रचार कौन करता है? भाई लेखक के अनुसार शिरीष फूल अजेयता का मंत्र प्रचार करता को रहता है। लेखक के अनुसार शिरीष का फूल ही अजेयता का मंत्र प्रचार करता है, क्योंकि लू के कारण जहाँ लोगों के प्राण सूखने लगते हैं वहाँ शिरीष के फूल अवधूत की भांति, बच्चे के मन की भांति हर परिस्थिति में एक समान बने रहते हैं।
भाई लेखक कहता है कि जहाँ इतनी लू में हम लोगों के प्राण सूखने लग जाते हैं, लोगों के प्राण सूख जाते हैं, और वहाँ पर उस समय में शिरीष के फूल जो है एक बच्चे के मन की भांति हर परिस्थिति में एक समान बने रहने रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कालिदास ने शिरीष के फूलों के बारे में क्या लिखा है? भाई कालिदास ने शिरीष के फूलों के बारे में क्या बताया है? कालिदास ने शिरीष के फूलों के बारे में यह लिखा है कि पदम सहते भ्रमस्य पेलवम शिरीष पुष्पम न पुनः पत्र तृणाम। इसका मतलब है कि शिरीष के फूल सिर्फ भंवरों के पैरों को सहन कर सकते हैं बोझ को, लेकिन पक्षी अपने पत्तों पर पक्षियों के पैरों को बोझ को नहीं सहन कर सकते। उनके फूल कोमल होते हैं, नाजुक होते हैं, वो उससे पक्षियों के पैरों के दाब से गिर जाते हैं। अतः शिरीष के फूल केवल भंवरों के कोमल पैरों के दाब को ही सहन कर सकते हैं, पक्षियों के दाब को नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिरीष के फूलों को देखकर लेखक को क्या अभाव होता है? शिरीष के फूलों को देखकर लेखक के मन में यह भाव होता है कि जिस प्रकार किसी वस्तु का जन्म होता है, वह शिरीष के फूलों को देखकर ऐसे लगता है कि जैसे किसी वस्तु का जन्म होता है उसी प्रकार उसका अंत भी होता है। ठीक इसी तरह ये शिरीष के फूल भी एक दिन झड़ जाएंगे। भाई जैसे किसी वस्तु का जन्म और मृत्यु निश्चित है, उसी प्रकार शिरीष के फूल भी एक दिन। लेखक ऐसा क्यों कहते हैं कि महाकाल कोड़ चलाते हैं? भाई महाकाल जो होते हैं वो कोड़ चलाते हैं। कोड़ मतलब कोड़े, चाबुक वाला कोड़ा। आंसर, लेखक के अनुसार यमराज मनुष्य पर लगातार कोड़े से प्रहार करते हैं। भाई लेखक कहता है कि यमराज, महाकाल यहाँ पर कौन है? यमराज मनुष्य पर लगातार कोड़े से प्रहार करते हैं, जिससे मनुष्य के जीवन में सुख दुख जैसी परिस्थितियां उत्पन्न होती है। भाई सुख दुख की परिस्थितियों में हमें ये लगता है कि यमराज मनुष्य पर कोड़ों से प्रहार कर रहा है। मनुष्य के लिए यह पीड़ा जनक होती है, परंतु तब भी मनुष्य के भीतर कभी भी जीने की ललक कम नहीं होती। भाई मनुष्य में अपना जीवन जीने की ललक कम नहीं होती, वो संघर्ष करता रहता है जीवन जीने के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन, शिरीष के फूलों और फलों में क्या अंतर है? आंसर, वह शिरीष के फूल कोमल और आकर्षक होते हैं। इसके विपरीत इसके फल इतने अधिक मजबूत होते हैं कि नए फूल निकल आने पर भी यह अपना स्थान नहीं छोड़ते। भाई शिरीष के फूल तो इतने कोमल और आकर्षक होते हैं, सिर्फ भंवरों के पैरों के दाब यानी दबाव को सहन कर सकते हैं। अगर पक्षियों ने अपने पैरों का दाब उन फूलों पर डाल दिया तो वो झड़ जाते हैं। लेकिन इसके विपरीत उसके फल इतने मजबूत होते हैं कि नए फूल निकल आने पर भी, भी पुराने सारे फूल झड़ जाते हैं और नए फूलों के निकल आने पर भी यह अपना स्थान नहीं छोड़ते। जब तक नए फल एवं पत्ते उन्हें धकेल कर इन्हें बाहर ना निकाल दे तो ये अपना स्थान नहीं छोड़ते। भाई इसमें बताया है कि शिरीष के जो फल होते हैं वो अपने स्थान पर इस तरह डटे रहते हैं कि जब तक नए फल और पत्ते आकर नए फल और पत्ते आकर उन्हें धक्का मारकर बाहर नहीं निकालते और अपना स्थान नहीं बना लेते तब तक वो निकलते नहीं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कालिदास पर लेखक ने क्या टिप्पणी की है? भाई हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कालिदास पर क्या टिप्पणी की है? आंसर, लेखक ने कालिदास को अनासक्त योगी कहकर संबोधित किया है। लेखक के अनुसार कालिदास भी शिरीष फूल के समान सरस और मादक रहे होंगे, तभी तो उन्होंने मेघदूत जैसी काव्य की रचना की है। भाई लेखक कहता है कालिदास को अनासक्त योगी कहकर संबोधित किया है, क्यों? लेखक के अनुसार कालिदास भी शिरीष फूल के समान सरस और मादक रहे और उन्होंने मेघदूत जैसी काव्य की रचना की। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक ने कालिदास को श्रेष्ठ कवि क्यों कहा है? आंसर, लेखक ने कालिदास को श्रेष्ठ कवि कहा है। क्यों कहा है भाई? क्योंकि लेखक के अनुसार कालिदास अनासक्त योगी रहे होंगे। उनका मन हर परिस्थिति में स्थिर भाव एक समान और उनका हृदय प्रेम से भरा होगा। भाई उनका अनासक्त योगी का मतलब जिसमें भाई उनका जो भाव होता है, उनका हृदय हमेशा प्रेम से भरा रहता है और हर परिस्थिति में उनके भाव एक समान रहते हैं, जो एक श्रेष्ठ कवि के गुण को दर्शाता है। यानी कालिदास जी एक श्रेष्ठ कवियों में थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, शकुंतला कालिदास के हृदय से निकली थी का भावार्थ लिखो। भाई कालिदास जी ने शकुंतला की रचना अपने हृदय से निकली हुई शकुंतला से की थी, इसका अर्थ बताओ। कालिदास के अनुसार शकुंतला अत्यधिक सुंदर थी, क्योंकि कालिदास ने शकुंतला को उनकी बाहरी रूप सौंदर्य से नहीं बल्कि अपने मन की सुंदरता से देखा था। कालिदास के मन की दृष्टि के कारण ही शकुंतला उनके हृदय से निकली थी। भाई कालिदास ने जो शकुंतला की बाहरी सुंदरता थी उसको देखकर उन उसकी रचना नहीं की थी, बल्कि कालिदास ने शकुंतला के अपने मन की सुंदरता से देखा था और कालिदास के मन की दृष्टि के कारण ही शकुंतला उनके हृदय से निकली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुष्यंत द्वारा बनाए गए चित्र में क्या कमी थी? भाई दुष्यंत ने शकुंतला का एक चित्र बनाया था, उसमें क्या कमी थी? राजा दुष्यंत ने शकुंतला का एक चित्र बनाया था जिससे उनका मन रह रहकर इस बात पर विचलित हो उठता था। भाई उनका मन बार बार रह रहकर एक बात पर विचलित हो उठता था, जैसे उस चित्र में कुछ छूट सा गया हो। वो बार बार उस चित्र को देखते थे और उनका मन विचलित हो जाता था कि उन्हें लगता था कि इस चित्र में कुछ छूट गया है। बाद में उन्हें यह समझ आया कि वे शकुंतला के कानों में शिरीष के फूल देना भूल गए हैं। भाई वो शकुंतला के कानों में उनका श्रृंगार किया शकुंतला का और उसके कानों में शिरीष के फूलों को लगाना भूल गए हैं, जिसके केसर गंडस्थल तक लटके हुए थे। भाई जिसके केसर, उसके केसर का मतलब उसके बाल गंडस्थल तक लटके हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक पुराने कवियों को क्यों फटकार लगाते हैं? भाई जो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं वो पुराने कवियों को क्यों फटकार लगाते हैं? लेखक के अनुसार वात्स्यायन ने कामसूत्रा में वाटिका के सघन वृक्षों की छाया में ही झूला लगाने की बात कही है, परंतु किसी भी कवि ने शिरीष के वृक्ष पर झूला लगाने की बात नहीं कही है। भाई पुराने किसी भी कवि ने शिरीष वृक्ष पर झूला लगाने की बात नहीं कही है। पुराने कवि बबूल के वृक्ष पर झूला लगाना उपयुक्त मानते हैं। भाई पुराने टाइम के जो कवि थे वो बबूल के वृक्षों पर झूला लगाना मानते थे सही, इसके विपरीत लेखक के अनुसार शिरीष के वृक्ष की डालियाँ कमज़ोर तो होती हैं, परंतु उसमें झूला झूलने वालियों का वज़न भी तो कम होता है। भाई लेखक कहता है कि अगर डालियाँ कमज़ोर होती है, लेकिन जो उस पर झूला झूलती है, उनका वज़न भी कम होता है। इस बात पर लेखक पुराने कवियों को फटकार लगाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक के द्वारा किए गए शिरीष फूल का वर्णन करो। आंसर, लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार शिरीष फूल अजेयता के मंत्र का प्रतीक है। शिरीष के फूल एक संन्यासी की तरह हर परिस्थिति में एक समान बने रहते हैं। भाई शिरीष का जो फूल होता है वो हर परिस्थिति में एक समान बना रहता है। इसके विपरीत परिस्थिति में भी अपने सौंदर्य और आकर्षण से लोगों के मन को लुभाते हैं। भाई शिरीष के जो फूल होते हैं, अगर विपरीत परिस्थितियां भी आ जाए तो अपने सौंदर्य और आकर्षण से लोगों के मन को लुभाते हैं। अर्थात शिरीष के फूल लोगों को यह सीख देना चाहते हैं कि हमें किसी भी परिस्थिति में हार नहीं माननी चाहिए एवं प्रतिकूल परिस्थिति में भी डटे रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक ने हमारे आत्मविश्वास को कैसे झकझोरा है? भाई लेखक ने कैसे आत्मविश्वास को झकझोरा है? लेखक ने सांसारिक सुखों और मोह माया की बात करते हुए हमें यह बताया है कि किस प्रकार आज मनुष्य की गलत प्रवृत्तियों, हिंसा और ईर्ष्या की भावना ने मनुष्य को मनुष्य का शत्रु बना दिया है। भाई लेखक कहता है कि सांसारिक सुखों ने और मोह माया ने मनुष्य को इतना बिगाड़ दिया है कि वो हिंसा और ईर्ष्या की भावना में स्वयं का ही शत्रु बन गया है। ऐसी चिंताजनक स्थिति हमारे समाज के लिए घातक है। इसलिए मनुष्य को सांसारिक मोह माया को त्याग कर ऊपर उठने की प्रवृत्ति लाना आवश्यक है। आगे चलकर ऐसे लोग ही आत्मविश्वास के प्रतीक बनते हैं। भाई इस तरह के लोग ही आगे चलकर आत्मविश्वास के प्रतीक बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक ऐसा क्यों कहते हैं कि हृदय की कोमलता को बचाने के लिए व्यवहार की कठोरता भी कभी-कभी जरूरी होती है? आंसर, लेखक के अनुसार शिरीष अपनी कोमलता को सुरक्षा प्रदान करने हेतु, भाई लेखक के अनुसार शिरीष अपनी कोमलता को सुरक्षा प्रदान करने हेतु बाह्य वातावरण सहन करता है एवं अपने स्थान पर बने रहता है। भाई बाहर के वातावरण को तो सहन करता ही है और अपने स्थान पर बने रहता है। ठीक इसी प्रकार मनुष्य को भी अपने हृदय की कोमलता को बचाने के लिए कभी कभी कठोर व्यवहार की आवश्यकता होती है। भाई मनुष्य को अपने हृदय की कोमलता को बचाने के लिए कठोर व्यवहार करना पड़ता है, जिससे वह सामने आए विभिन्न परिस्थितियों का सामना कर सके, ताकि हृदय में किसी प्रकार का आघात ना पहुंचे, क्योंकि हृदय पहले से ही कठोर परिस्थितियों का सामना करने के लिए तैयार होता है और मन में दया का भाव बना रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कवि अनासक्त नहीं रह सका, जो फक्कड़ नहीं बन सका, जो किए कराए का लेखा जोखा मिलाने में उलझ गया, वह भी क्या कवि है? मैं कहता हूँ कवि बनना है मेरे दोस्तों तो फक्कड़ बनो। उपरोक्त वाक्य का आशय स्पष्ट करो। भाई लेखक के अनुसार एक संपूर्ण कवि वो है, भाई वही कवि है संपूर्ण जो अनासक्त जीवन व्यतीत करता है, अर्थात सांसारिक मोह माया और दुख सुख से परे, जो सांसारिक उपभोग विलासिता को त्याग कर फक्कड़ की भांति अपनी दुनिया में मग्न हो, जिनके हृदय में प्रेम हो। जिस प्रकार कबीरदास एक फक्कड़ थे, उनके इन्हीं गुणों के कारण वे एक महान कवि प्रसिद्ध हुए। इसलिए एक महान कवि बनने के लिए फक्कड़पन का होना बहुत ज़रूरी है। भाई लेखक कहता है कि एक महान कवि के लिए सबसे बड़ी बात क्या होनी चाहिए कि वो सांसारिक मोह माया और सुख दुख को छोड़कर अपने विलासिता को त्याग कर फक्कड़ की भांति अपने जीवन को जिए। भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवन शक्ति का संदेश इस पाठ में छिपा हुआ है, कैसे स्पष्ट करें? आंसर, द्विवेदी जी ने इस निबंध में फूलों के द्वारा जीवन शक्ति की ओर संकेत किया है। द्विवेदी जी ने इस निबंध में फूलों के द्वारा जीवन शक्ति की ओर संकेत किया है। लेखक बताता है शिरीष का फूल हर हाल में स्वयं के अस्तित्व को बनाए रखता है। भाई शिरीष का फूल जो है अपने अस्तित्व को बनाए रखता है, इस पर गर्मी, लू आदि का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। वो हर स्थिति में एक समान रहता है, क्योंकि इसमें जीवन जीने की लालसा है, इसमें आशा का संचार होता है और यह फूल तो समय को जीतने की क्षमता रखता है। विपरीत परिस्थितियों में जो जीना सीख ले उसी का जीवन सार्थक है। शिरीष के फूलों की जीवन शक्ति की और संकेत करते हुए निबंधकार ने लिखा है कि फूल है शिरीष, बसंत के आगमन के साथ लहक उठता है, आषाढ़ तक तो निश्चित रूप से मस्त बना रहता है, मन रम गयो तो भरे भादों में भी निर्यात फूलता रहता है, यानी उसका मन रम गया तो भरे हुए भादों, इतनी गर्मी के समय में भी, उमस के समय में भी वो फलता फूलता रहता है। जब उमस से प्राण उबलते रहते हैं और लू से हृदय सूखता रहता है, एकमात्र शिरीष जो है कालजयी अवधूत की भांति, यानी बच्चे के मन की भांति जीवन की अजेयता का मंत्र प्रचार करता है। इस प्रकार निबंधकार ने शिरीष के फूल के माध्यम से जीवन को हर हाल में जीने की प्रेरणा दी है। उन्होंने कई भावों को इस निबंध में प्रस्तुत किया है। यह निबंध संवेदनाओं से भरपूर है। इन संवेदनाओं और भावनाओं का विस्तार पूर्वक चित्रण आचार्य जी ने किया है। यह एक श्रेष्ठ निबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निबंधकार का अधिकार लिप्सा से क्या आशय है? भाई इस निबंध में एक प्रकार में निबंधकार ने अधिकार लिप्सा की बात कही है। भाई एक प्रसंग में निबंधकार ने क्या कहा है, लेखक ने क्या कहा है, अधिकार लिप्सा की बात कही है। इस तथ्य ने भी प्रस्तुत निबंध के लालित्य को बढ़ाया है। निबंधकार कहता है कि प्रत्येक में अधिकार लिप्सा होनी चाहिए। भाई हर एक में अधिकार की लिप्सा होनी चाहिए, लेकिन अधिकार लिप्सा का अर्थ यह नहीं है कि जीवन भर आप एक ही जगह पर जमे रहो। भाई आप एक ही जगह पर जमे रहो और कोई कहीं आना जाना करो ही नहीं। दूसरों को भी मौका देना चाहिए, उनकी योग्यता को सिद्ध किया जा सके। भाई हमें दूसरों को भी मौका देना चाहिए जिससे वो अपनी योग्यता को सिद्ध कर सके। बसंत के आगमन के समय जब सारी वनस्थली पुष्प पुत्र के से मर्म रहित होती है, शिरीष के पुराने फल बुरी तरह लड़खड़ाते रहते हैं। भाई जब बसंत के आगमन के समय जब सारी वनस्थली पुष्प पुत्र से मर्म रहित होती रहती है, भाई पुष्प फूल और पत्ते गिरते रहते हैं और शिरीष के पुराने फल जो बुरी तरह लड़खड़ाते रहते हैं, वो गिरने के उस पर होते हैं, वो लड़खड़ाते रहते हैं। मुझे इनको देखकर उन नेताओं की याद आती है जो किसी प्रकार जमाने का रुख नहीं पहचानते। वे नेता तो बन गए, वो जमे ही रहते हैं, पर वो जमाने के रुख को नहीं पहचानते। और जब तक नई पौध के लोग उन्हें धक्का मारकर निकाल नहीं देते, तब तक वे जमे रहते हैं। मैं सोचता हूँ पुराने की यह अधिकार लिप्सा क्यों नहीं समय रहते सावधान हो जाती। इस तरह निबंधकार ने अधिकार भावना को नए अर्थों में प्रस्तुत कर भाई अधिकार के भाव को नए अर्थों में हमें प्रस्तुत करना चाहिए। इस निबंध की लालित्य योजना को प्रभावी बना दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यंग्यात्मकता इस निबंध की मूल चेतना है। प्रस्तुत पाठ के आलोक में इस पर प्रकाश डालिए। इस तत्व का प्रयोग करके निबंधकार ने अपने निबंध को बोझिल होने से बचा लिया। डॉक्टर सक्सेना के शब्दों में आपकी रचना पद्धति में कहीं कहीं व्यंग्य और विनोद भी विद्यमान है। आपको यह व्यंग्य अधिक कटु एवं तीखा नहीं होता, किंतु मर्मस्पर्शी होता है और हृदय को सीधी चोट न पहुंचाकर स्थायी प्रभाव डालने वाला होता है। भी डॉक्टर सक्सेना ने अपने शब्दों में लेखक के इस निबंध के विषय में बताया है। परंतु निबंध में व्यंग्य तत्व का स्वाभाविक प्रयोग हुआ है। भाई इस निबंध में, शिरीष के फूल निबंध में व्यंग्य तत्वों का स्वाभाविक प्रयोग हुआ है। द्विवेदी जी ने शिरीष के पेड़ की शाखाओं की कमजोरी और कवियों के मोटापे पर व्यंग्य करते हुए लिखा है, यद्यपि पुराने कवि बहुल के पेड़ में ऐसी डालाओं को लगा देना चाहते थे, पर शिरीष भी क्या बुरा है। भाई वो बहुल के पेड़ों, पुराने कवि जो थे बहुल के पेड़ों को यूज कर ऐसी डालों, उनकी डालों पर झूला लगाने की, लगा देना चाहते थे, लेकिन शिरीष भी क्या बुरा है, शिरीष की डाल पर भी झूला लग सकता है। डाल कमजोर जरूर होती है, पर उसमें झूला झूलने वालियों का वजन भी ज़्यादा नहीं होता। कवियों की यही तो बुरी आदत है कि वजन का एकदम ख्याल नहीं करते। मैं तुदिल नरपतियों की बात नहीं कर रहा हूँ, वे चाहे तो लोहे का पेड़ लगवा ले। इस निबंध में एक और विशेषता है स्पष्टता। भाई एक विशेषता यह भी है कि इसमें स्पष्टता दिखाई गई है। द्विवेदी जी ने जो विचार और भाव प्रकट किए हैं उनमें स्पष्टता का गुण विद्यमान है। उनके भावों में कोई उलझाव या बिखराव नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिरीष अवधूत और गांधी जी एक दूसरे के समान कैसे हैं? भाई शिरीष अवधूत और गांधी जी एक दूसरे के समान कैसे हैं? पाठ के आधार पर स्पष्ट कीजिए। आंसर, शिरीष के अवधूत रूप के कारण यानी बच्चे के मन के रूप के कारण लेखक को महात्मा गांधी की याद आती है। शिरीष तरु अवधूत की तरह और बाह्य परिवर्तन, धूप, वर्षा, आंधी, लू सब में शांत बना रहता है तथा पुष्पित पल्लवित होता रहता है।
और इनकी तरह ही महात्मा गांधी भी मार काट, अग्निदाह, लूटपाट, खून खच्चर को बवंडर के बीच स्थिर रह सके थे। भाई महात्मा गांधी जो थे उन्होंने मार काट, अग्निदाह, लूटपाट, खून खच्चर सब कुछ देखा, पर उन सब के बीच में वो स्थिर रहे। इस समानता के कारण लेखक गांधी जी को याद करता है। जिस तरह शिरीष वायुमंडल से रस खींचकर इतना कोमल व कठोर हो सकता है, उसी तरह महात्मा गांधी भी कोमल कठोर व्यक्तित्व वाले थे। वह वृक्ष और मनुष्य दोनों ही अवधूत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाय वह अवधूत आज कहाँ है? लेखक ने यहाँ किसे स्मरण किया है और क्यों? अथवा हजारी प्रसाद द्विवेदी ने शिरीष के संदर्भ में महात्मा गांधी का स्मरण क्यों किया है? साम्य निरूपित कीजिए। आंसर, हाय वह अवधूत आज कहाँ है? लेखक ने यहाँ महात्मा गांधी का स्मरण किया है। शिरीष भयंकर गर्मी व लू में भी सरस के फूलदार बना रहता है। भाई जो शिरीष के फूल है वो गर्मी और लू में भी रस से भरा रहता है और फूलदार बना रहता है। गांधी जी अपने चारों ओर छाए अग्निकांड और खून खच्चर के बीच स्नेही, अहिंसक व उदार दोनों एक समान कठिनाइयों में जीने वाले सरस व्यक्तित्व के व्यक्ति थे। भाई गांधी जी और शिरीष के फूलों को एक समान हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने समान कहा है। भाई यहाँ पे हमें बताया है कि अशोक वृक्ष, अशोक वृक्ष के बारे में चैप्टर में वर्णन आया है, तो उसके वृक्ष बारे में हम जान लेते हैं। भारतीय साहित्य में बहुत चर्चित है, यह एक सदाबहार वृक्ष है। इसके पत्ते आम के पत्तों से मिलते हैं, उनकी शेप आम के पत्तों के जैसी होती है। बसंत ऋतु में इसके फूल लाल लाल गुच्छों के रूप में आते हैं। इसे कामदेव के पांच पुष्प बाणों में से एक माना जाता है। भाई कामदेव के पांच पुष्प बाण थे, उनमें से एक माना जाता है ओश अशोक वृक्ष के पत्ते। इसके फल सेम की तरह होते हैं। इसके सांस्कृतिक महत्व का अच्छा चित्रण हजारी प्रसाद द्विवेदी ने निबंध अशोक के फूल में किया है। ब्रह्मवंश आज एक दूसरे वृक्ष को अशोक कहा जाता है।
और मूल पेड़ जिसका वास्तविक नाम साराका इंडिका है, को लोग भूल गए हैं। भाई उस वृक्ष का नाम साराका इंडिका है, उसको लोग ब्रह्मवंश अशोक के वृक्ष कहने लगे हैं। इसकी एक जाति श्वेत फूलों वाली भी होती है। भाई जो इसकी एक जाति होती है वो सफ़ेद फूलों वाली भी होती है। दूसरा है अरिष्ट वृक्ष। अरिष्ट वृक्ष होता है रीठा नामक वृक्ष। इसके पत्ते चमकीले हरे होते हैं। फल को सुखाकर उसके छिलके का चूर्ण बनाया जाता है। बाल धोने एवं कपड़े साफ करने के काम में आता है। पेड़ की डालियों व तने पर जगह जगह कांटे उभरे होते हैं, जो बाल और कपड़े धोने में काम भी आता है। भाई अरिष्ट का मतलब होता है रीठा, रीठे का पेड़ होता है। आरोग्यवद वृक्ष, लोक में उसे अमलतास का वृक्ष कहा जाता है। भीषण गर्मी की दशा में जब इसका पेड़ पत्रहीन ठूठ सा हो जाता है, पर इस पर पीले पीले पुष्प गुच्छे लटके हुए मनोहर दृश्य उपस्थित करते हैं। इसके फल लगभग एक डेढ़ फुट के बेलनाकार होते हैं, जिसमें कठोर बीज होते हैं। जो अर्घ्य अमलतास के वृक्ष के फल होते हैं वो डेढ़ फुट एक डेढ़ फुट लंबे बेलनाकार एक डंडे के समान होते हैं और वो ऐसे लटके होते हैं जैसे एक धागे से लटके हैं और कठोर बीज होते हैं उसके अंदर। शिरीष वृक्ष लोक में शिरीष शिरीष नाम से मशहूर पर एक मैदानी इलाके का वृक्ष है। आकार में विशाल होता है, पत्ते बहुत छोटे छोटे होते हैं। इसके फूलों में पंखुड़ियों की जगह रेशे रेशे होते हैं। तो इस प्रकार हमने चैप्टर के एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स को समाप्त किया। हमने line to line, word to word हर क्वेश्चन को एक्सप्लेन करके देखा। हमने चैप्टर का एक्सप्लेनेशन, पाठ्यपुस्तक पर आधारित प्रश्न उत्तरों को और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस को अच्छे से समझा और जाना। अब हम इसके एमसीक्यूज करेंगे। हम हर वीडियो में आपको अलग से कुछ नया लेकर आते हैं। हमने चैप्टर के एक एक लाइन में से आपके लिए एमसीक्यूज और वेरी शॉर्ट क्वेश्चनों को बनाया है। आपको सिर्फ इन्हें समझना है और पढ़ना है और चैप्टर की तैयारी करनी है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना और वीडियो की वेट करना। तब तक के लिए थैंक यू.